तोस्तों मिसन कॉंपटिशन दौरा बिहार एससी बिहार दौरवगा के लिए क्रैसकोर से स्टार्ट किया गए इसमें डेली के टार्गेट्स हमारे हैंडिटे नोड्स हार एक सब्जेक्ट के पीडिएफ साथ जो प्रैक्टिस सेट्स का पीडिएफ होता है वो भी दिया जाय सारे एस्पेरेंट्स के लिए जो कि बिहार ऐससे सीजर 4 गा राहा देख रहे हैं पहली बात दूसरी बात बात करेंगे वेकेंसी कब तक आ सकता है और जो आप बाते सुन रहे हैं भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक बात है आप सभी जान रहे हो बिहार में अब 75% रिजर का बहाली नोटिफिकेशन आ चुका है फॉर्म भरा गया एक्जामनेशन 17 होने वाला है इंटर लेबल जो बिहार एससे इंटर लेबल वाला है वैकेंसी उसका फॉर्म जो है भरा रहा है 9 दिसंबर तक भराएगा और एक्जामनेशन प्रबैबली मार्च एप्रिल तक जो होने के तो द्यान रखिएगा ये सारा जो एक्जामनेशन है इसमें 75% वाला डिजर्वेशन एप्लिकेबल नहीं है लेकिन अब जितना नया आएगा नया जितने भी आएंगे उन सब में एप्लिकेबल रहेगा चाहें BPSC हो बिहार SSC हो जनवारी फरवारी में दरोगा हो कोई भी हो सब में ये एप्लिकेबल रहेगा इस बात का ध्यान रखिएगा ठीक है तो अब ही आप सभी जान रहे हो जो बीसी का जो कैटेगरी है बीसी कैटेगरी 12% से बढ़ा के उसको 18% उसमें रेजर्वेशन दे दिया गया है EBC जो है 18 से बढ़ा के 35% कर दिया गया ह से बढ़ाते बढ़ाते जो है ओवर आल 75% का जो है टोटल जो अब दायरा बना दिया गया है 75% रिजर्वेशन का दायरा बना दिया गया है इसमें नुक्षान एक तरीके से देखा जाए तो जो जनरल कैटेगरी के जो लोग है उन लोग को नुक्सान है ठीक है तो जो सब समझी रहे होंगे कि उनका दायरा सिमट गया है और कहीं न कहीं वो सिर्फ 25% के ही जो एक तरीके सुनका जो आप क्राइटेरिया रह गया वो 25% में वो लोग रहे गया है ठीक है जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है सीजियल 4 का देखे 2368 पदों का सुजन कर दिया गया है 2368 पदों के लिए जो है अधियाचनाएं जो है मिली है विभाग को अलग-अलग डिपार्टमेंट से पहली बात दूसरी बात रोस्टर क्लियरेंस बहुत जल्दी हो जाएगा रोस्टर वेगरा भी उस पे काम चल रहा है बहुत जल्द उसका हो जाएगा और जो 75% में नहीं आ रहा है किनी बहुत बंदो को अगर केटेगरी जो महिलाओं का खतम कर दिया गया 3-4% वाला जो था वो बताइये का महिलाओं जो का जो गया इसका चलो सुजन तो हो गया है create कर दिया गया, post बना दिया गया है लेकिन भाई, कब notification इसका जारी होगा और कब इसका जो है notification देखने मिल सकता है देखे, most probably जो chance है ठीक है, अभी सुचन हो गया है इसको अपर कामे चल रही है roasters, clearance बगर यह सब चल रहा है probably जो chance है, देखिए December last to January में might be ज्यादा chances है 2024 जन्वरी में, starting में ही आपको CGL 4 का वेकेंसी देखने मिल जाए yes, या यह वाला जो भी 9 December को जो आपका inter-level का भढ़ा रहा है यह form भढ़ाना complete जब हो जाएगा might be chances है, साहई इसके बाद भी आजा लेकिन ज्यादा chances है 24 में जन्वरी में ही आपको यह देखने मिलेगा notification इसका यानि form भढ़ाना तब सहीं start होगा examination की बात करें तो वहीं probably June के आसपास मैं June के आसपास या जुलाई के आसपास इसका examination होने का भी समावना रहेगा, ठीक है? यानि कि April के आसपास में इंटर लेबल का हो जाएगा और उसके दो-तीन महिने के बाद आपका June जुलाई अगस्त के आसपास दर्मियान में आपका CIGIL 4 का examination होने के chances रहेंगे syllabus वेगरा जो है वहीं अपना सब कुछ रहेगा, जो CIGIL 3 में था, वहीं सेम रहेगा इंटर लेबल में भी वहीं चल रहा है तो वहीं syllabus चलेगा, syllabus में कुछ बदलाओ कोई बाते नहीं करी गई है, अभी जो important जो बाते आ रही है, जो आपके लिए important update है कि 2368 पदों का सुजन हो चुका है, और बहुत CIGIL 4 का आपको vacancy देखने notification देखने मिलेगा तो आप सब अगर इसके लिए बिलकुल excited हैं, comment करके जरोड बताइए, तैयारी नहीं कर रहे हैं, तो करने लग जाएए vacancy आने वाला है, धन्यवाद